यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए मैथ का एक ऐसा Paheli लेकर आया हूँ जिसका जवाब दे पाना बहुत ही मुश्किल है। जी हाँ, यह इतना कठिन Paheli है कि इसका जवाब केवल सौ में से पाँच परसेंट लोग ही दे पाएंगे। तो चलिए अब हम इस Paheli को समझते हैं और देखते हैं कि आखिर यह Paheli है क्या। तो देखिए, Paheli की जो शुरुआत होती है वह तीन दोस्तों से होती है। यहाँ पर तीन दोस्त हैं और तीनों मिलकर जाते हैं इस दुकान पर चाय पीने के लिए। तो तीनों ने मिलकर इस दुकान पर चाय पिया। तो इनका जो चाय पीने का हिसाब आया वह आया तीस रुपया का। तो दुकानदार ने कहा कि आपका जो रुपया हो रहा है वह तीस रुपया हो रहा है, तो आप लोग मुझे तीस रुपया दे दीजिए। तो तीनों ने क्या किया, इनका हिसाब तो सीधा था, तो तीनों ने इस दुकानदार को दस दस रुपया जोड़कर दे दिया। कुल कितना रुपया, तीस रुपया। और ये लोग वापस घर आ गए। यह जो दुकानदार है ना, इनका हिसाब फिर से जोड़ने लगा और हिसाब जोड़ने लगा तो यह पाया कि ये लोग तीस रुपया का चाय न पीकर ये लोग पच्चीस रुपया का ही चाय पिए हैं। इनका जो दुकानदार पाँच रुपया गलती से अधिक ले लिया है। यह दुकानदार ईमानदार था, इसने कहा कि चलो कोई बात नहीं, मैं पाँच रुपया इन लोगों का लौटा देता हूँ। तो यह दुकानदार ने अपने नौकर को पाँच रुपया दे दिया और कहा कि जाओ तुम पाँच रुपया इन लोगों को दे दो। तो यह नौकर पाँच रुपया लेकर आया। तो जो नौकर आया ना, इसके मन में थोड़ा सा लालच समा गया और यह सोचा कि पाँच रुपया दूंगा, तीन लोग हैं तो किस तरह से अपना हिसाब करेंगे, उनको हिसाब करने में भी परेशानी होगी। तो क्यों ना इस पाँच रुपया में से मैं दो रुपया अपने पास रख लूँ और इन लोगों से झूठ बोलकर कह दूँ कि आपका जो है तीन रुपया का हिसाब गलत हुआ था। तो नौकर ने अपना यहाँ पर दिमाग लगाया और उसने इन लोगों को तीन रुपया दे दिया। कहा कि आपका जो गलती से है तीस रुपया का हिसाब हो गया था, आपका तीन रुपया इसमें अधिक है, आप अपना तीन रुपया रख लीजिए। इसने कहा कि चलो कोई बात नहीं, तुम तीन रुपया मुझे दे दो। तो अब ये लोग अपना हिसाब फिर से करने लगे तो तीनों को एक एक रुपया मिल गया। तब इनका जो नया हिसाब आया वह आया है नौ नौ रुपया का। तो नौ प्लस नौ प्लस नौ बराबर कितना हुआ, तो बराबर हुआ सत्ताईस रुपया, ठीक। और तीनों ने एक एक रुपया कम कर दिया, इसमें से दस दस रुपया दिए थे ना, और तीन रुपया इन लोगों को मिल गया। तो ये लोग अपना एक एक रुपया कम कर दिए और नया हिसाब निकाला तो यह आया इनका सत्ताईस रुपया का। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं हो रहा है ना। अब देखिए बात क्या हुआ। फिर नौकर ने सोचा कि मान लीजिए ये लोग इस दुकान पर दोबारा आए चाय पीने के लिए और हमारा यह दो रुपया चुराने का पोल खुल गया तो दो रुपया के बदले में हमारा यहाँ से नौकरी चला जाएगा, तो क्यों मैं दो रुपया चुराऊं। यह नौकर डर से जो दो रुपया चुराया था ना, इसका राज इन लोगों को बता दिया और कहा कि मैंने आपका दो रुपया चुराया था, यह दो रुपया भी लीजिए, दो रुपया आपका है। तीन लोगों ने कहा कि चलो कोई बात नहीं, दो रुपया तुम अपने पास ही रख लो। तो अब इन लोगों ने अपना हिसाब फिर से जोड़ना चालू किया, जब दो रुपया नौकर को दे दिया तो। तो यह जो दो रुपया था इसमें जोड़ दिए। तो यह जो टोटल आता है, अब देखिए कितना आता है, सात और दो जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यह आएगा नौ और यह दो का दो। तो इनका जो टोटल हिसाब आया वह कितना आया, यह आया है उनतीस रुपया का। और इन लोगों ने दिया कितना है, तो इन लोगों ने दिया है इस दुकानदार को तीस रुपया। तो यहाँ पर इनका ek rupya ka hisab गड़बड़ हो जा रहा है। तो ये लोग फिर से वापस उस दुकानदार के पास गए और बोले कि हमारा एक रुपया का हिसाब गड़बड़ हो रहा है, आप हमें एक रुपया दीजिए। तो दुकानदार ने कहा कि हमारा हिसाब तो क्लियर है, आप लोगों ने चाय पिया था पच्चीस रुपया का और मैंने आप लोगों से लिया था कितना रुपया, तीस रुपया लिया था, तो जिसमें से मैंने आप लोगों को पाँच रुपया लौटा दिया। तो अब हमारा हिसाब तो क्लियर है, हमारे पास केवल आपका पच्चीस रुपया है, आप अपना समझिए कि आपका हिसाब कहाँ पर गड़बड़ हो रहा है। अब ये लोग अपना हिसाब मिला रहे हैं तो हमेशा इनका एक रुपया कम ही हो जा रहा है। आप भी जरा इनका हिसाब मिला लीजिए और देख लीजिए कि इनका एक रुपया कहाँ पर चला गया। देखिए, शुरू में इन लोगों ने चाय पिया था दस दस रुपया का और दुकानदार को दिए थे तीस रुपया, जो कि गलत हिसाब था। तो दुकानदार ने इनका पाँच रुपया वापस लौटा दिया, क्योंकि इन लोगों का दुकानदार जब फिर से हिसाब करने लगा तो यह पाया कि इन लोगों ने पच्चीस रुपया का ही चाय पिए हैं, तो दुकानदार ईमानदार था, इसने पाँच रुपया इनका लौटा दिया। अब इस पाँच रुपया में से दो रुपया नौकर ने चुरा लिया और नौकर ने इन लोगों को दिया तीन रुपया। तब इनका जो नया हिसाब आया तीन रुपया लेने के बाद, वह आया है नौ नौ रुपया का और इसका कुल योग होता है सत्ताईस रुपया। फिर नौकर ने जो दो रुपया चुराया था, यह डर से बता दिया इन लोगों को कि मैंने आपका दो रुपया चुराया है। तो इन लोगों ने कहा कि चलो कोई बात नहीं, दो रुपया तुम हमारी तरफ से रख लो। तब इन लोगों ने अपना फिर से हिसाब करने लगे कि चलो मान लो कि हमें तीन रुपया मिला है और दो रुपया हमने नौकर को दे दिया है, तो इस तरह से कुल देखा जाए तो होना चाहिए कुल तीस रुपया ना। तो इसने दो रुपया जब नौकर का भी पैसा इसमें जोड़े तो इनका आ जा रहा है उनतीस रुपया। अब ये लोग परेशान हैं कि हमारा एक रुपया कहाँ गया। प्लीज़ आप इन लोगों को बता दीजिए इनका हिसाब करके कि इनका एक रुपया कहाँ गया। यह एक रुपया का हिसाब यदि आपने कर दिया तो मैं जान जाऊंगा कि आप बहुत ही बुद्धिमान हैं। और यदि आप इसका हिसाब हमसे करवाना चाहते हैं तो इंतज़ार कीजिएगा अगला वीडियो आने का। उस वीडियो में मैं इसका हिसाब करके बताऊंगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और हाँ, मैं आपसे लास्ट में और जाते जाते भी यही प्रार्थना करूंगा कि इनका हिसाब आप कर दीजिए और करके कमेंट में बता देना। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।